Hello and welcome to my channel Learn English with ArfanNaik. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Where the Mind is Without Fear by Rabindranath Tagore. ये लेसन जो है 11th class English का नाइन्थ लेसन है और ये एक पोएम है। ये पोएम लिखी है Rabindranath Tagore ने। सबसे पहले जानेंगे हम Rabindranath Tagore के बारे में। Rabindranath Tagore कौन थे? ये एक इंडियन पोइट थे। ये पहले बंगाली में लिखते थे, उसके बाद ये जो है English में लिखने लगे। वही बंगाली वर्क्स जो है उन्होंने क्या किया, English में ट्रांसलेट किए। उसके बाद उनको जो है नोबेल प्राइज़ भी मिला, ठीक है, नोबेल प्राइज़ मिला था लिटरेचर के बारे में, लिटरेचर पे। इन्होंने जो एक फेमस बुक लिखी उसका नाम है गीतांजलि, ठीक है। और ये जो है Where the Mind is Without Fear, ये तब लिखा गया ये कि जब हिंदुस्तान जो है, मतलब हिंदुस्तान जो है अंग्रेज़ों का ग़ुलाम था, मीन्स हम ब्रिटिशर्स के अंडर थे, ब्रिटिश यहाँ पे रूल कर रहे थे, ठीक है। ये जो है बंगाल, बंगाल में रहते थे Rabindranath Tagore, तो ईस्ट इंडिया कंपनी में जो वो अंग्रेज़ तो वो भी बंगाल में रूल कर रहे थे, ठीक है, बंगाल से ही रूल कर रहे थे पूरे इंडिया को। तो ये पोएम जो है बहुत फेमस पोएम है, उस दौरान की बहुत फेमस पोएम है, आजकल भी बहुत फेमस मानी जाती है ये। और इसमें जो है उन्होंने जो है प्रेडिक्शन दी है कि जब हमारा हिंदुस्तान आज़ाद होगा तो हमारा हिंदुस्तान कैसा होगा। यहाँ पे Rabindranath Tagore बोल रहे हैं कि Where the Mind is Without Fear, इसका मतलब ये, ये है कि जब हमारा हिंदुस्तान आज़ाद होगा तो वहाँ पे जो है हर इंसान का माइंड, हर बंदा जो है डर से दूर होगा, कोई डर नहीं होगा हमें, ठीक है, हमें कोई डर नहीं होगा। सबसे पहले हम टाइटल को अच्छी तरह समझेंगे। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं Rabindranath Tagore के, ये बोल रहे हैं कि हमारा हिंदुस्तान जो है आने वाले टाइम में जब हमारा हिंदुस्तान आज़ाद होगा, यहाँ पे किसी चीज़ का डर नहीं होगा, कोई बंदा जो है डरेगा नहीं, हर बंदे को आज़ादी होगी, ठीक है। अब हम इस टेक्स्ट को अच्छी तरह समझेंगे। What does Rabindranath Tagore desire for his country? Rabindranath Tagore अपनी कंट्री के लिए क्या चाहते हैं? Listen to the poem, your teacher will read it aloud for you. Your teacher, आपका टीचर जो है इसको अलाउड पढ़ेगा, आप इसको आराम से समझिए, ठीक है। अलाउड पढ़ता हूँ, आराम से समझिए इसको, हेडफोन लगा के रखिए, ठीक है। अगर नहीं है हेडफोन तो ऐसे ही मोबाइल को आगे रखिए, आपको जो है आराम से समझ आएगा। Where the mind is without fear and held and head is held high. यहाँ पे Rabindranath Tagore ये बोल रहे हैं कि हमारा हिंदुस्तान कैसा होगा, ये जो है एक ऐसा देश होगा जहाँ पे जो है हम डर के बगैर होंगे, हम जो है मतलब हमारा माइंड जो है विदाउट डर होगा, हमें किसी चीज़ का डर नहीं होगा, ठीक है, हमें किसी चीज़ का डर जो है नहीं होगा और हम जो है सिर ऊंचा करके रह सकते हैं। क्या बोल रहे हैं, हम सिर ऊंचा करके रह सकते हैं, हमें कोई डर नहीं होगा जब हमारा हिंदुस्तान आज़ाद होगा, तब की बात कर रहे हैं, ठीक, प्रेडिक्शन दे रहे हैं फ्यूचर के बारे में। नेक्स्ट बोल रहे हैं वेयर नॉलेज इज फ्री, Where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls. तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि जब हमारा हिंदुस्तान आज़ाद होगा तो हमारा जो नॉलेज होगा, नॉलेज फ्री होगा, मीन्स फ्री एजुकेशन होगी। ऐसा सपना देख रहे हैं कि हमारा हिंदुस्तान में जो क्या होगा, हमारा जब हिंदुस्तान आज़ाद होगा वहाँ पे नॉलेज जो है फ्री होगा, हर बंदे की इज्जत होगी। Head head is held my high मतलब हर बंदे की इज्जत होगी, हर बंदा जो है सिर ऊंचा करके चल सकता है और कोई भेदभाव नहीं होगा और नॉलेज जो है फ्री होगा। और world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls. यहाँ पे इसका मतलब यह है कि यहाँ पे हमारा हिंदुस्तान वो टूटा हुआ नहीं होगा, वो एकजुट होगा, यूनिटी होगी। क्या होगी? यूनिटी होगी, एकजुट होगा, टूटा हुआ नहीं होगा। नैरो डोमेस्टिक वॉल्स मीन्स छोटे छोटे टुकड़ों में, ठीक है, मतलब इनटू फ्रेगमेंट, फ्रेगमेंट मतलब टुकड़े, फ्रेगमेंट मतलब टुकड़े बाय नैरो डोमेस्टिक वॉल्स। इसका मतलब यह है छोटी छोटी लड़ाइयों पे, छोटे छोटे भेदभावों पे हमारा हिंदुस्तान नहीं बटा होगा, हमारा हिंदुस्तान जो है एकजुट होगा, यूनिटी होगी। इसका ड्रीम देख रहे हैं ये Rabindranath Tagore तब देख रहे हैं, ये 1910, 1910 की बात है, तब उन्होंने लिखी थी पोएम, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि हमारा हिंदुस्तान जो है एक यूनिटी होगी हमारे हिंदुस्तान में, और क्या होगा, जो हमारा हिंदुस्तान है वो छोटे छोटे टुकड़ों में नहीं बटा होगा, और वहाँ पे जो है मतलब किसी कास्ट, किसी रिलीजन, किसी कलर के बेस पे हिंदुस्तान जो है नैरो डोमेस्टिक वाल में छोटी छोटी लड़ाइयों के बेस पे वो बटा हुआ नहीं होगा। Where world come out from the depth, where the words come out from the depth of truth, मतलब जहाँ से words, where words come out from the depth of truth, और जहाँ पे वर्ड्स होंगे वो ट्रूथ होंगे, वो सच होंगे। जो भी कोई बोल रहा होगा, जो भी कोई बात की जाएगी वो क्या होगा, सच होगा। मीन्स सच के अलावा कुछ नहीं बोला जाएगा, बिल्कुल सच होगा और यूनिटी होगी हमारे हिंदुस्तान में। ये क्या सोच रहे हैं, मतलब अपना ये एक मतलब सोच रहे हैं कि ऐसा हिंदुस्तान होगा फ्यूचर में, ठीक है। बोल रहे हैं where tireless striving stretches its arms towards perfection. यहाँ पे बोल रहे हैं कि वो जो है, जो नौजवान है, जो लोग हैं हमारे हिंदुस्तान के, वो क्या होंगे, टायरलेस होंगे, थकेंगे नहीं। स्ट्राइविंग मतलब मेहनत करेंगे, स्ट्रेचिंग, स्ट्रेच, स्ट्रेच मतलब फैलाएंगे, इट्स आर्म अपने हाथ फैलाएंगे परफेक्शन के द्वारा, परफेक्शन की तरफ, मीन्स अपने आप को आगे बढ़ाएंगे परफेक्शन की तरफ, परफेक्शन अचीव करेंगे, मेहनत करेंगे, मतलब मजदूरी करेंगे, मेहनत करेंगे, मगर परफेक्शन अचीव करेंगे। वैसा हिंदुस्तान होगा हमारा, वैसा हिंदुस्तान ये चाह रहे हैं, ये सोच रहे हैं अपने माइंड में। कौन? Rabindranath Tagore बोल रहे हैं हमारा हिंदुस्तान क्या होगा, बटा हुआ नहीं होगा, छोटे छोटे टुकड़ों में नहीं होगा, बल्कि यूनिटी होगी और सच होगा, जो भी बोलेगा सच बोलेगा। और क्या होगा, हर बंदा मेहनत कर रहा होगा परफेक्ट, परफेक्ट बनने में, परफेक्ट बनने में हर एक बंदा मेहनत कर रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, नेक्स्ट बोल रहे हैं where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert of sand of dead habit. यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि क्या होगा हमारे हिंदुस्तान में, clear stream of reason, means जो भी बात की जाएगी लॉजिक के बेस पे की जाएगी, लॉजिक के बेस पे, रीजन के बेस पे की जाएगी। कोई भी रूल होगा, कोई भी बात होगी रीजन के बेस पे, लॉजिक के बेस पे। ऐसी लाइफलेस ड्रेरी मतलब लाइफलेस ऐसे ही नहीं होगा, ठीक है। स-, अ, मतलब अनप्रोग्रेसिव थॉट्स नहीं होंगे। डेड हैबिट मतलब अनप्रोग्रेसिव थॉट्स नहीं होंगे। जो भी थॉट्स होंगे, जो भी यहाँ पे हैबिट होंगी, जो भी काम किया जाएगा परफेक्शन के लिए किया जाएगा और रीज़न के बेस पे होगा, लॉजिक के बेस पे होगा। जो भी सोचा जाएगा, जो भी, अ, डिसीजन लिया जाएगा, रीज़न के बेस पे लिया जाएगा, जिसके पीछे कोई लॉजिक हो, विदाउट लॉजिक नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, Where the Mind is led forward by thee into ever widening thought and action. यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि Where the Mind is led forward, यहाँ पे माइंड जो है आगे होगा, माइंड को जो है आगे बढ़ाया जाएगा और वाइडनिंग थॉट, थॉट्स को बढ़ाया जाएगा। नौजवान लोग जो हैं, जो यूथ हैं, उनके थॉट्स को बढ़ाया जाएगा। वो थॉट्स ओपनली सोचेंगे, ओपन माइंडेड होंगे, उनके लिए खुली छूट होगी, आज़ादी होगी सोचने की, सोचने की आज़ादी होगी, न्यू मतलब इनोवेटिव आइडियाज़ को लाने की आज़ादी होगी। ऐसा भारत जो है Rabindranath Tagore यहाँ पे चाहते हैं, ठीक है। Into the that heaven of freedom my father let my country awake, बोलते हैं उस फ्रीडम में, into that heaven of freedom, ऐसा फ्रीडम चाहते हैं जिस फ्रीडम में मेरा my father मतलब गॉड, जो गॉड है मेरी कंट्री को अवेक करेगा, जगाएगा मेरी कंट्री को, और मेरी कंट्री जो है एक फ्रीडम बनेगी, फ्रीडम मतलब अचीव करेगी ना। Into that heaven of freedom मतलब हेवन जन्नत, जब फ्रीडम आएगी, जब आज़ादी आएगी, वो जन्नत जैसी होगी। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं Rabindranath Tagore? Rabindranath Tagore बोल रहे हैं कि हमारी आज़ादी जो होगी वो जन्नत जैसी होगी, वहाँ पे हमारा सिर ऊंचा होगा, हमारा जो हमारी इज्जत होगी, हर बंदे की डिग्निटी होगी। और वहाँ पे हमारे हिंदुस्तान में क्या होगा, ये क्या होगा, एक यूनिटी होगी। ये कब की लिखी गई है? जब हम गुलाम थे, अंग्रेज़ों के गुलाम थे, ठीक है, तब की लिखी हुई है ये पॉइंट। और वैसा भारत ये चाहते थे। बाद में हमें उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली और उसके बाद जो है हमारा भारत जो है आज़ाद है, ठीक है। और क्या ऐसी चीज़ें, जो चीज़ें उन्होंने बोले थे वैसे हम फॉलो कर रहे हैं, वो हमें सोचना है, कर रहे हैं फॉलो। डोमेस्टिक वॉल्स क्या हम-, हमारे हिंदुस्तान जो है छोटी-छोटी चीज़ों पे बटा हुआ है, नहीं बटा हुआ है, ये आपने सोचना है। क्या हर बंदे को आज़ादी है, हर बंदे को, हर बंदा सिर ऊंचा करके देख सकता है, लिख सकता है, मतलब पढ़ सकता है, बोल सकता है। ये जो है कौन, मतलब किसने बोले थे? Rabindranath Tagore ने उस टाइम बोले थे कि ऐसा होना चाहिए हिंदुस्तान में, ठीक है। तो ये जो है कुछ मतलब इसका, इसकी पोएम है और इसकी जो है क्वेश्चंस हैं बहुत ही इजी हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चंस।
क्वेश्चन यहाँ पे नहीं है इस पेज पे, तो क्वेश्चंस जो भी होंगे बहुत इजी होंगे और ये पोएम बहुत मतलब फेमस मानी जाती है। जब हमारा बराक ओबामा इधर आए थे 2010 में, तो इन्होंने ये पोएम जो पार्लियामेंट में बोली थी, ठीक है, इसके कुछ लाइंस बोली थी वहाँ पे, ठीक है। ये बहुत फेमस पोएम है कि फ्रीडम के बारे में कैसे आज़ादी आज़ादी होनी चाहिए हमारी। ये तब लिखी गई जब हमारा हिंदुस्तान ब्रिटिश के अंडर था, हम में आज़ादी नहीं थी, हमारा अपना फ्लैग नहीं था, हमारा अपना कॉन्स्टिट्यूशन नहीं था। और अब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी हमारी आज़ादी है, अब हम हम जो है इंडिपेंडेंट है, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है। और हाँ, इस चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको मिलती रहें। शुक्रिया।